नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों आरआरबी NTPC की जो वैकेंसी निकली थी उस वैकेंसी के बारे में एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। बहुत से छात्रों के पास मैसेज आ रहे थे आरआरबी NTPC से संबंधित और उन मैसेजों से वो परेशान थे। हालांकि सब कुछ क्लियर हो गया है, उसमें पदों की संख्या कुछ घटा दी गई है, DLW के कुछ पद निरस्त कर दिए गए हैं, उनका विज्ञापन वापस ले लिया गया है। अब पदों की वरीयता क्रम आपको बदलना है। आपने जो भी पदों का वरीयता क्रम भरा हुआ है फॉर्म में, उसको आपको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि जो पद हटाए गए हैं उन पदों को वरीयता क्रम से हटाना है, उनकी जगह पर आपको दूसरा पद डालना है। और ये आपको करने के लिए 30 अप्रैल तक का समय दिया गया है। अप्लाई करने की भी last date बढ़ गई है, तो ये उनके लिए अच्छा अवसर है जिन्होंने अप्लाई नहीं किया था, जो फॉर्म भरने से चूक गए थे वो फॉर्म भर सकते हैं अब। तो पूरी न्यूज़ देखते हैं, आपको दिखाते हैं पूरी न्यूज़। आप देख सकते हैं DLW की निर-, रिक्तियां निरस्त कर दी गई हैं। रेलवे रिक्रूट बोर्ड ने छात्रों को भेजा संदेश, 30 अप्रैल तक बदल सकते हैं विकल्प। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी ने नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी कि NTPC paramedical staff ministerial and isolated category की भर्ती में रिक्तियों की संख्या को संशोधित किया। बोर्ड ने बुधवार को डीजल लोकोमोटिव वर्क्स की रिक्तियों को रद्द कर दिया है। इसके तहत कर्मचारी और कल्याण निरीक्षण पद और जूनियर अनुवादक हिंदी पदों को वापस ले लिया है। इससे आवेदन करने वाले सभी छात्रों को बुधवार को सुबह मैसेज और ईमेल भेजकर इसकी सूचना भी दे दी गई है। सूचना में बोर्ड ने साफ किया है कि जिन उम्मीदवारों ने DLW के लिए आवेदन किया है वह अपने आरआरबी, रेलवे, पीयू और अन्य श्रेणी विकल्पों को 30 अप्रैल 2019 तक संशोधित कर सकते हैं। उम्मीदवारों से किए गए संशोधन के लिए कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। 22 तारीख तक आवेदन कर सकते हैं। अब ये डेट भी बढ़ चुकी है और आवेदन करने की अंतिम तिथि 22 हो गई है। पहले ये 7 अप्रैल तक इसकी last date थी। और एक चीज़ और है, रेलवे भर्ती बोर्ड ने सोलह सौ पैंसठ पद भरने के लिए उम्मीदवारों से आवेदन पत्र लिया था, जो घटाकर अब सोलह सौ तिरसठ हो गया। केवल दो पद कम किए गए हैं, कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा है, लेकिन आपको अपने वरीयता क्रम दोबारा भरना होगा अगर आपने आरआरबी इलाहाबाद से अप्लाई किया है तो। दोस्तों ये थी अपडेट आज की, आरआरबी NTPC से संबंधित अपडेट थी ये। और इस तरह की अपडेट आपको हमारे चैनल पे हमेशा मिलती हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।